MKR class 9th पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Mandeep. इस वीडियो में करने वाले हैं class 9th के सब्जेक्ट साइंस से चैप्टर नंबर 4, जिसका नाम है structure of atom. जो भी हमारा ये चैप्टर होगा इसकी Oneshot वीडियो होगी, यानी कि पूरा का पूरा चैप्टर एक ही वीडियो में कंप्लीट हम कर लेंगे। आपको एक्सप्लेन मैं कर दूंगा बहुत डिटेल में, आसानी से चैप्टर आपको समझ में आ जाएगा। वीडियो को एंड तक देखना है, चैप्टर के जो भी नोट्स हैं वो भी साथ साथ में बना लेने हैं। जो भी हमारा ये चैप्टर नंबर 4 है, अगर इसके क्वेश्चन आंसर्स करने हैं इन टेक्स्ट वाले या फिर एक्सरसाइज वाले, उनकी अलग से वीडियो बनाई गई है, लिंक मिल जाएगा आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उनको भी देख लेना और क्वेश्चन आंसर्स को भी समझ लेना। सो structure of atom जो हमारा ये चैप्टर है, इसको शुरू करते हैं नेक्स्ट पेज से। जो भी atom होता है उसके बारे में हम chapter number 3 atoms and molecules में समझ चुके हैं कि atom क्या होता है। सबसे छोटी यूनिट जिससे हमारे सभी एलिमेंट्स या फिर हमारे चारों तरफ जो मैटर है वो बने होते हैं। अब जो atom होता है उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, उसकी बनावट कैसी होती है, ये हमें समझना पड़ेगा। अब जो भी बनावट होती है, जो भी स्ट्रक्चर होता है, atom का मॉडल होता है, उससे रिलेटेड हमारे माइंड में कुछ क्वेश्चंस आएंगे। तो सबसे पहले यहां पर है मॉडल्स ऑफ atom. हमारे माइंड में क्या क्या क्वेश्चन आएंगे। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे माइंड में ये आ सकता है, what make atom of one element different from atom of another element. मान लो हमारे पास यहां पर कोई ऑक्सीजन जो है ना, ऑक्सीजन का atom है, और इसके बाद यहां पर हमारे पास जो गोल्ड है उसका atom है। तो ऑक्सीजन के atom में और गोल्ड के atom में क्या डिफरेंस होगा, ये हमारे माइंड में क्वेश्चन आ सकता है। बिल्कुल इसी तरह से सेकंड हमारे पास है, आर atom रियली इंडिविजिबल। जो भी atom होता है क्या सही में उसको तोड़ा नहीं जा सकता है, उसको ब्रेक नहीं किया जा सकता है, फर्दर क्लासिफाई नहीं किया जा सकता है, अलग-अलग हिस्सों में नहीं बांटा जा सकता है, क्या सच में ऐसा है? जैसा कि डाल्टन ने कहा था, डाल्टन की बातें थी कि जो भी atom है वो इनडिविजिबल है, उसको बांटा नहीं जा सकता है। ये साइंटिस्ट थे, ठीक है ना। अब इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है डाल्टन एटॉमिक थ्योरी। डाल्टन ने जो एटॉमिक थ्योरी दी थी, atom के बारे में जो बातें कही थी वो क्या थी? Atom वाज इनडिविजिबल, यानी कि atom जो है वो इनडिविजिबल है, उसको बांट नहीं सकते हैं, उसको हम तोड़ नहीं सकते हैं, एंड इनडिस्ट्रक्टिबल, उसको हम डिस्ट्रॉय भी नहीं कर सकते हैं, ऐसा कहा था डाल्टन ने। क्या जो हमारे ये सवाल आए हैं माइंड में, इनका आंसर हमें इस चैप्टर में मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा। सबसे पहले हम बात करेंगे मॉडल्स ऑफ atom को समझने के लिए चार्ज पार्टिकल इन मैटर। जो भी हमारे मैटर हैं वो किससे बने होते हैं? वो बने होते हैं atom से, ठीक है। इस बात को ध्यान में रखना है। सारी की सारी चीजें जितनी आप चारों तरफ देखते हो वो सारी atom से बनी होती हैं। अब जो भी हमारे atom है उसमें कोई चार्ज पार्टिकल होता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए हमारे पास क्या है, कॉम्ब ड्राई हेयर्स, सूखे बाल हैं आपके, कंघी करो उनको, और जो भी कॉम्ब होगी attract small pieces of paper, छोटे छोटे पेपर्स के पास लेके जाओगे तो वो उसको अट्रैक्ट करती है। इस तरह का एक्सपेरिमेंट आई होप आपने जरूर किया होगा। आप स्केल यूज कर सकते हो, सूखे बाल हैं तो स्केल इस तरह से रब करो अपने हेयर्स पर और छोटे-छोटे जो पेपर्स होते हैं वो उसको अट्रैक्ट करती है। अब ये चार्ज आया कहां से, स्केल जो है वो चार्ज कैसे हो गया? हमारी जो कोम्ब है और जो हमारे पेपर हैं, यहां पर इनमें से कोई एक पॉजिटिव चार्ज होगा, उसके बाद एक नेगेटिव चार्ज होगा। पॉजिटिव और नेगेटिव एक दूसरे को यहां पर अट्रैक्ट करते हैं। इनमें ये चार्ज आया कहां से, ये भी हमारे सामने एक क्वेश्चन बनता है। और इस क्वेश्चन से ही हम ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि जो भी हमारा atom होता है वो चार्ज पार्टिकल से बना होता है, उसमें या तो पॉजिटिव चार्ज होता है या फिर नेगेटिव चार्ज होता है। ये बेसिक चीजें हमने इस वाले पेज पर समझी। अब जो मॉडल है atom का, किस तरह का मॉडल है, अलग-अलग साइंटिस्ट ने किस-किस तरह के मॉडल्स पेश किए हैं हिस्ट्री में, वो सारी चीजें हम एक-एक करके समझेंगे। सो उसके लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। जो भी atom है उसका स्ट्रक्चर कैसा है, सबसे पहले किसने बताया था? ये बताया था जे जे थॉम्सन ने। जो मॉडल रखा था atom का उसको समझ लेते हैं, इसमें कमी क्या थी उसको भी समझ पाएंगे। यानी कि ये मॉडल जो भी जे जे थॉम्सन ने दिया था ये पूरी तरह से फेल रहा था, क्योंकि उसको वो सही तरह से एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे। सबसे पहले समझते हैं जे जे थॉम्सन का मॉडल जो था atom का उसके बारे में, उसके बाद इसका ड्रॉबैक भी समझेंगे। सो जो भी atom का मॉडल था उसके बारे में यहां पर सबसे पहले हमें दिया है Thomson explain presence of electrons by cathode ray experiment. Thomson ने एक एक्सपेरिमेंट किया था जिसको कहा जाता है कैथोड रेज एक्सपेरिमेंट। इस एक्सपेरिमेंट से उन्होंने पता लगाया कि जो भी atom है उसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, और इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन्स जो है ना atom के अंदर नेगेटिव चार्ज पार्टिकल्स होते हैं। इस बात को ध्यान में रखना है, इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव चार्ज पार्टिकल्स होते हैं। ये जे जे थॉम्सन ने पता लगाया कैथोड रे एक्सपेरिमेंट करके, और कैथोड रे एक्सपेरिमेंट करने के बाद उन्होंने दो पॉइंट यहां पर एक्सप्लेन किए। पहला पॉइंट यहां पर था, an atom consist of positive charge sphere and the electrons are embedded in it. जो भी हमारा atom है उसमें पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल्स है, इसके अलावा उसमें इलेक्ट्रॉन्स भी हैं। Positive charge particles cathode ray experiment करके उन्होंने पता लगाया। उन्होंने जो मॉडल दिया वो कुछ इस तरह का दिखाई देता था। इसमें जो आपको रेड कलर वाला पार्ट दिखाई दे रहा है, ये रेड कलर वाला सारा का सारा पार्ट क्या है? पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है, ये पॉजिटिव चार्ज है। और इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं आपको दिखाई दे रहा है, ये येलो कलर के सर्किल से बनाए हैं जिसके अंदर मैंने माइनस का साइन लगाया है, ये सारे के सारे इसमें इलेक्ट्रॉन्स हैं। इस मॉडल को वाटरमेलन मॉडल भी कहा गया, तरबूज वाला मॉडल भी कहा गया, क्योंकि इसकी शेप आप देखो, जो भी हमारी ये शेप है ये किस तरह की है, ये एक तरबूज की तरह शेप है, वाटरमेलन की तरह शेप है। और इसमें जो भी इलेक्ट्रॉन्स आपको दिखाई दे रहे हैं ये वाटरमेलन की सीड्स यानी कि वाटरमेलन की बीज की तरह दिखाई देते हैं। तो इसको जो भी J J Thomson model of atom था, इसको वाटरमेलन मॉडल भी कहा गया था। इसमें रेड कलर वाला पार्ट सारा का सारा पॉजिटिव चार्ज है और नेगेटिव चार्ज इसमें इलेक्ट्रॉन्स हैं, जैसे वाटरमेलन में बीज होते हैं। इस तरह का मॉडल रखा था जे जे थॉम्सन ने। अब इसके अलावा अगला पॉइंट दिया है, the negative and positive charge are equal in magnitude, so the atom as a whole is electrically neutral. J J Thomson ने मॉडल रखने के साथ साथ एक बात और कही कि जितना इसमें पॉजिटिव चार्ज है उतना ही नेगेटिव चार्ज है। ठीक है, यहां पर क्या कहा था, जितना पॉजिटिव चार्ज है उतना ही इसमें नेगेटिव चार्ज है, तो ओवरऑल जो atom है वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज एक दूसरे के असर को यहां पर खत्म करते हैं और न्यूट्रल हो जाते हैं, तो atom पे कोई भी चार्ज नहीं रहता है। ऐसा ये दो पॉइंट रखे थे थॉम्सन ने अपने मॉडल atom में। लेकिन जो भी ये मॉडल था ये पूरी तरह से फेल हो गया। क्यों फेल हो गया, इसका ड्रॉबैक क्या था, इसमें कमी क्या थी, वो हमें आगे यहां पर दी गई है। तो यहां पर है drawback of J J Thomson model of an atom. जो भी हमारा ये मॉडल था atom का जे जे थॉम्सन वाला, इसमें कमी क्या रही, ड्रॉबैक क्या था, यहां पर हमें दिया है Thomson fail to explain how the positive charge hold on the electrons inside the atom. जो भी यहां पर पॉजिटिव चार्ज वाला हमारा स्फीयर है, इसके अंदर नेगेटिव चार्ज को कैसे होल्ड करता है, ये हम ये जे जे थॉम्सन एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे। इसीलिए इस मॉडल को, मतलब कुछ साल बाद इस मॉडल को रिजेक्ट कर दिया गया कि इस तरह का जो स्ट्रक्चर है atom का वो नहीं हो सकता। यहां पर मैंने क्या बताया आपको, दो चीजें बताई हैं, एग्जाम में ये चीजें आएंगी। आपको मैंने बताया कि जे जे थॉम्सन का जो मॉडल है वो क्या है और उसकी कमी क्या है वो भी मैंने बता दी है। जो भी ड्रॉबैक्स होंगे हर एक साइंटिस्ट द्वारा जो मॉडल रखा गया है atom का, वो भी आपको याद कर लेने हैं। So Thomson model of atom को रिजेक्ट कर दिया गया। उसके बाद दूसरे साइंटिस्ट निकल कर आए, उन्होंने भी atom का जो मॉडल है वो प्रेजेंट किया। जे जे थॉम्सन के बाद कौन से साइंटिस्ट ने किया, इसको समझने के लिए चलेंगे अगले पेज पर। जे जे थॉम्सन के बाद रदरफोर्ड हमारे साइंटिस्ट थे, उनको इच्छा हुई कि atom का स्ट्रक्चर कैसा है ये पता लगाना पड़ेगा। तो atom का स्ट्रक्चर पता लगाने के लिए उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया। सबसे पहले एक्सपेरिमेंट का नाम था स्कैटरिंग ऑफ अल्फा पार्टिकल्स। इस एक्सपेरिमेंट में उन्होंने एक गोल्ड फॉइल ले ली। आपको यहां पर जो दिख रही है ये गोल्ड फॉइल है, ये बहुत पतली सी गोल्ड फॉइल है, बहुत थिन गोल्ड फॉइल है। इसमें से उन्होंने अल्फा पार्टिकल्स को पास कराया। अल्फा पार्टिकल्स क्या होते हैं जानकारी के लिए आपको बता दूं, अल्फा पार्टिकल्स पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल्स होते हैं, यानी कि पॉजिटिव चार्ज इन अल्फा पार्टिकल्स में होता है। जो भी अल्फा पार्टिकल्स थे, अल्फा पार्टिकल्स को क्या किया गया, इस गोल्ड फॉइल से क्रॉस कराया गया। जब ये क्रॉस करा रहे थे अल्फा पार्टिकल्स को गोल्ड फॉइल से, तो कुछ पॉइंट्स को इन्होंने ऑब्जर्व किया। वो पॉइंट्स क्या-क्या थे, एक-एक करके समझ लेते हैं। यहां पर हमें सारे पॉइंट दिए गए हैं। पहले पॉइंट में कहा गया most of the fast moving alpha particle passed straight through the gold foil. जो भी ये पतली सी गोल्ड फॉइल थी, ये आपको इस यहां पर मोटी दिखाई दे रही है, लेकिन बहुत पतली सी रखी गई थी, इसको जूम करके यहां पर रखा गया है, ठीक है। जो भी यहां पर अल्फा पार्टिकल्स इसकी तरफ भेजे गए थे, मोस्ट ऑफ यानी कि ज्यादातर जो अल्फा पार्टिकल्स थे वो स्ट्रेट पास हो जाते हैं बिना किसी रुकावट के। वो इस तरह से यहां से आए, डायरेक्ट इसमें से पास हो गए बिना किसी रुकावट के, वो सीधे इस गोल्ड फॉइल के आर पार निकल जाते हैं। इसके बाद सेकंड पॉइंट आया, some of alpha particles were deflected by the foil by small angles. कुछ ऐसे अल्फा पार्टिकल्स थे जो डिफ्लेक्ट हो गए, जो बिल्कुल सीधे नहीं क्रॉस हुए, छोटे से एंगल से वो डिफ्लेक्ट हो जाते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए यहां से अल्फा पार्टिकल सेंड किया गया, वो इस तरह से थोड़ा सा डिफ्लेक्ट हो गया, बिल्कुल स्ट्रेट पास नहीं हुआ। इसी तरह से यहां पर भी आप देख सकते हो, ये वाला अल्फा पार्टिकल भी थोड़ा सा डिफ्लेक्ट यहां पर हो जाता है। इसके बाद थर्ड पॉइंट में ये ऑब्जर्व किया गया, surprisingly one out of every 12,000 particles appear to rebound. ये काफी इंटरेस्टिंग था, सरप्राइज हो गई ये देख कर कि 12,000 अल्फा पार्टिकल में से कोई एक अल्फा पार्टिकल रिबाउंड हो गया, यानी कि वापस आ गया, टकराया वो किसी चीज से और वापस आ गया। यहां से अल्फा पार्टिकल गया, यहां पर किसी चीज से वो टकराया और वापस इसी पाथ पर आ गया। 12,000 में से सिर्फ एक अल्फा पार्टिकल जो था ना, टकरा के वो वापस आ जाता है। जो, जो थर्ड वाला पॉइंट था, इससे रदरफोर्ड ने ये कंक्लूजन निकाला कि जो भी हमारे यहाँ पर गोल्ड फॉइल है, इसके जो भी atom होता है, गोल्ड फॉइल का जो भी atom है, उसके सेंटर में कुछ तो ऐसी चीज है जिससे वो टकराया और वापस आ गया। अल्फा पार्टिकल क्या होंगे, अल्फा पार्टिकल पॉजिटिव है तो वो पॉजिटिव चीज से ही टकरा के वापस आ सकता है, नेगेटिव चीज को तो वो अट्रैक्ट करता है। पॉजिटिव अल्फा पार्टिकल किसी पॉजिटिव चीज से टकराया और वापस आ गया, ये कंक्लूजन मिलता है हमें थर्ड पॉइंट में। अब जो भी ये तीन पॉइंट थे इस एक्सपेरिमेंट से जो निकले थे, इसके आधार पर, इसके बेसिस पर रदरफोर्ड ने atom का मॉडल प्रपोज किया। वो मॉडल atom का क्या था, इसको समझने के लिए चलेंगे अगले पेज पर। गोल्ड फॉइल के एक्सपेरिमेंट से रदरफोर्ड ने जो कंक्लूजन निकाला उससे मॉडल ऑफ atom उन्होंने प्रपोज किया। उसके कुछ पॉइंट्स को समझ लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट हमें यहां पर दिया गया है, there is positively charge centre in an atom called the nucleus. जो भी रदरफोर्ड थे उन्होंने कहा कि सेंटर जो होता है ना, सेंटर जो होता है atom का, उसमें कोई पॉजिटिव चार्ज है, और वो पॉजिटिव चार्ज क्या है भाई, उसको कहा उन्होंने न्यूक्लियस। इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर अंडरलाइन कर देता हूं, पॉजिटिव चार्ज सेंटर में है, उसको न्यूक्लियस कहा गया। इसके बाद उन्होंने कहा nearly all the mass of atom reside in the nucleus. जो भी atom का मास है, atom का जो भी मास होता है सारा का सारा वो ऑलमोस्ट न्यूक्लियस में ही है। ये भी कंक्लूजन निकाला गया जो कि बिल्कुल सही था। इसके बाद सेकंड पॉइंट उन्होंने कंक्लूड क्या किया, the electron revolve around the nucleus in circular path. जो भी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स मैंने आपको बताया क्या है, नेगेटिव चार्ज हैं। जो भी इलेक्ट्रॉन्स हैं वो रिवॉल्व करते हैं सेंटर यानी कि न्यूक्लियस के अराउंड। इनका जो मॉडल था वो किस तरह का दिखाई देता था, कुछ इस तरह का मॉडल यहां पर रखा गया था। जो भी यहां पर सेंटर है इसमें क्या है, ये एक न्यूक्लियस है जिसमें सारा का सारा पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है और सारा का सारा मास यहां पर ऑलमोस्ट सारा का सारा मास न्यूक्लियस के ही अंदर होता है। इसके अलावा इन्होंने कहा कि जो भी इलेक्ट्रॉन्स हैं, नेगेटिव चार्ज पार्टिकल्स हैं, वो इसके चारों ओर इस तरह से चक्कर लगाता है, ठीक है, ये इस तरह से चक्कर लगाते हैं। इसके बाद थर्ड पॉइंट में कहा गया कि the size of nucleus is very small as compare to size of the atom. जो atom का साइज है वो काफी बड़ा होता है, लेकिन न्यूक्लियस का साइज जो है वो बहुत छोटा होता है, ठीक है, बिल्कुल छोटा सा साइज होता है न्यूक्लियस का। जैसे यहां पर गोल्ड फॉइल आप देखोगे, इसका एक यहां पर अगर आप atom देखते हो उसके अंदर जो एक डॉट लग दिखाई दे रहा है वो न्यूक्लियस है। इसके अलावा atom का साइज न्यूक्लियस से, मतलब है न्यूक्लियस से काफी बड़ा atom का साइज होता है। तो सेंटर में मास सारा सेंटर में होता है और ये बहुत छोटा सा होता है atom के साइज से। ये तीन पॉइंट रखे रदरफोर्ड ने, लेकिन इनमें भी एक कमी रह गई। वो कमी क्या थी, वो ड्रॉबैक क्या था, वो भी हमें समझना पड़ेगा। जो भी रदरफोर्ड का मॉडल ऑफ atom क्या था वो तो मैंने आपको इन तीनों पॉइंट से एक्सप्लेन कर दिया है। अब ड्रॉबैक की बारी आ जाती है, कमी की बारी आ जाती है। ड्रॉबैक ऑफ रदरफोर्ड मॉडल, इसमें हमें दिया गया है electron is charge particle will lose their energy and finally fall into the nucleus, this will make atom unstable. Rutherford ये एक्सप्लेन नहीं कर पाए कि जो इलेक्ट्रॉन होता है, इलेक्ट्रॉन जो भी होता है वो एनर्जी जब लूज कर देगा, रेडिएट, मतलब रदरफोर्ड ने कहा था इलेक्ट्रॉन जो है वो एनर्जी रेडिएट करते हैं और इसके चारों ओर चक्कर लगाते हैं। तो जो एनर्जी रेडिएट करते हैं वो कभी ना कभी एनर्जी वो लूज करेंगे। एनर्जी जब वो लूज करेंगे तो वो फाइनली न्यूक्लियस में ही गिर जाएंगे, ठीक है। अभी इस तरह से चक्कर लगा रहा है, जब वो एनर्जी लूज कर देगा, एनर्जी लूज करने पर वो क्या होगा, इस तरह से न्यूक्लियस में आके गिर जाएगा, न्यूक्लियस में ही वो आके मिल जाएगा। इससे जो atom है वो अनस्टेबल हो जाएगा। अनस्टेबल क्यों होगा? क्योंकि भैया न्यूक्लियस पॉजिटिव चार्ज है और जो हमारा इलेक्ट्रॉन है वो नेगेटिव चार्ज है। पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज अगर एक ही जगह पर आ गए तो उससे अनस्टेबिलिटी आ जाती है। इस चीज को रदरफोर्ड एक्सप्लेन नहीं कर पाए, यही इनका ड्रॉबैक था।
अब जो भी ये ड्रॉबैक था, इस ड्रॉबैक को कैसे कवर किया गया और नए साइंटिस्ट आए जिन्होंने नया मॉडल रखा atom का, वो नए साइंटिस्ट कौन थे, वो नया मॉडल क्या था atom का, इसको समझने के लिए मूव करेंगे अगले पेज पर। रदरफोर्ड के बाद नील बोर हमारे साइंटिस्ट थे जिन्होंने मॉडल ऑफ atom प्रपोज किया, उसको कहा गया Bohr's model of an atom. अब इनका जो मॉडल था उसमें क्या-क्या चीजें थी, दो पॉइंट में समझ लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट यहां पर था only certain special orbits known as discrete orbit of electrons are allowed inside the atom. देखो रदरफोर्ड वाली जो बातें थी कि भाई सेंटर में न्यूक्लियस है, पॉजिटिव चार्ज है, बिल्कुल सही थी वो बात है, और इलेक्ट्रॉन्स चक्कर लगाते हैं वो बात भी सही थी, लेकिन वो एक्सप्लेन ये नहीं कर पाए। उन्होंने कहा था कि इलेक्ट्रॉन्स जो है वो एनर्जी रेडिएट करते हैं, तो एनर्जी कभी ना कभी लूज करेंगे, एनर्जी लूज करेंगे तो इलेक्ट्रॉन जो है वो न्यूक्लियस में ही आके गिर जाएगा, जिससे हमारा atom अनस्टेबल हो जाएगा। अब इस चीज को क्लियर कर दिया था बोर ने, नील बोर ने क्लियरिटी ये दी कि जो भी इलेक्ट्रॉन्स हैं यहां पर नेगेटिव चार्ज आपको दिखाई दे रहा है, ये ऑर्बिट्स में चक्कर लगाते हैं, ठीक है, डिस्क्रीट ऑर्बिट्स होती हैं, फिक्स्ड ऑर्बिट्स होती हैं, जो यहां पर atom के अंदर ही होती हैं, ये atom का ही पार्ट होती हैं। इसके बाद सेकंड पॉइंट में कहा while revolving in discrete orbits the electrons do not radiate energy, और जो भी इलेक्ट्रॉन अपनी फिक्स्ड ऑर्बिट में चक्कर लगा रहे हैं न्यूक्लियस का, वो रेडिएट एनर्जी, वो एनर्जी रेडिएट करते ही नहीं है। उन्होंने ये स्पष्टता कर दिया था, यानी कि रदरफोर्ड के मॉडल में जो कमी रह गई थी उसको सुधार कर दिया था नील बोर ने। उसके बाद जो हमारा फाइनल atom का स्ट्रक्चर बना आज तक इसी को माना जाता रहा है और यही atom का स्ट्रक्चर है। जो सेंटर है उसके अंदर पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है, इसको न्यूक्लियस कहा गया। उसके बाद जो हमारा इलेक्ट्रॉन्स हैं, इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव चार्ज इसके चक्कर लगाते हैं। ये सिंपल चीजें यहां से समझ में आ गई थी नील बोर के मॉडल ऑफ atom से। इसके बाद न्यूट्रॉन्स की बारी आ जाती है। एक बात बता दूं आपको, कुछ चीजें सिंपल सिंपल बता देता हूं। जो यहां पर आपको बाहर की तरफ दिखाई दे रहे हैं ये हमारे हैं इलेक्ट्रॉन्स, नेगेटिव जो भी चार्ज है वो इलेक्ट्रॉन्स हैं। उसके बाद सेंटर में जो रेड कलर वाला आपको दिखाई दे रहा है इसको कहेंगे प्रोटॉन्स। पॉजिटिव जो सेंटर में पॉजिटिव चार्ज वाला होता है उसको प्रोटॉन्स कहा गया। प्रोटॉन्स पॉजिटिव चार्ज होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो नेगेटिव चार्ज होते हैं। इस चीज का आपने ध्यान रखना है। अब इलेक्ट्रॉन्स प्रोटॉन्स के अलावा भी इस atom में कुछ चीजें थी, उसकी खोज किसने की? उसकी खोज की जेम्स चैडविक ने, जो कि न्यूट्रॉन्स थे, और जो न्यूट्रॉन्स थे इन पर कोई भी चार्ज नहीं होता है। प्रोटॉन्स पर पॉजिटिव चार्ज होता है, पी से प्रोटॉन, पी से पॉजिटिव चार्ज।
यहां पर इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं इन पे नेगेटिव चार्ज होता है, ये बात स्पष्ट कर दी थी नील बोर ऑफ atom ने। इसके बाद जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन्स की खोज की थी। न्यूट्रॉन्स क्या होते हैं, यहां पर आ जाता है James Chadwick discovered another sub atomic particle which had no charge and a mass nearly equal to the that of proton, it was eventually named as neutron. जो भी जेम्स चैडविक थे इन्होंने atom का तीसरा जो सब एटॉमिक पार्टिकल था उसकी खोज की, वो क्या था, उसका नाम रखा गया न्यूट्रॉन। और न्यूट्रॉन में मास भी था, कितना मास था, जितना प्रोटॉन में मास था उतना ही लगभग न्यूट्रॉन में भी मास था। यानी कि मैं इस तरह से कह सकता हूं mass of proton, P for proton equal हो जाएगा हमारा mass of N for neutron. जो भी मास ऑफ प्रोटॉन है और मास ऑफ न्यूट्रॉन है ये लगभग एक दूसरे के इक्वल ही थे। तो न्यूट्रॉन्स की खोज किसने की थी, जेम्स चैडविक ने। इन्होंने पाया कि जो भी न्यूट्रॉन्स होते हैं उन पे कोई भी चार्ज नहीं होता है, लेकिन इनमें मास होता है, जितना प्रोटॉन में मास होता है लगभग उतना ही। तो जो भी हमारा atom है, ठीक है, हमारा atom हो गया, मैंने आपको अभी तक atom बताया है। Atom के तीन पार्ट्स हो गए, कौन-कौन से पार्ट्स आपको बताए हैं। Atom में सबसे पहले हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स आते हैं, उसके बाद प्रोटॉन्स, उसके बाद न्यूट्रॉन्स। जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो नेगेटिव चार्ज होते हैं हमारे, प्रोटॉन्स पॉजिटिव चार्ज होते हैं और न्यूट्रॉन्स पर कोई भी चार्ज नहीं होता है। ये चीजें आपने समझ ली तो आपने जो structure of atom है उसको भी समझ लिया है। अब जो बोर मॉडल ऑफ atom था इसको और डिटेल में लेकर जाते हैं। जो भी ऑर्बिट्स हैं वो किस तरह से होती हैं, ऑर्बिट्स के लिए फॉर्मूला होता है, वो फॉर्मूला क्या है, सारी चीजें समझेंगे। उसके लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। नील बोर का जो मॉडल ऑफ atom था उस मॉडल ऑफ atom में क्या कहा गया था कि भाई सेंटर जो है इसमें न्यूक्लियस होता है, उसके बाद ऑर्बिट्स होती हैं जिसमें इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व करते हैं न्यूक्लियस के अराउंड। तो जो सबसे पहला ऑर्बिट है, ठीक है, ये इस तरह से उन्होंने ऑर्बिट्स बताए। सबसे पहला जो ऑर्बिट है उसकी नेमिंग की गई, के शेल से इसकी नेमिंग की गई, हम डायरेक्ट के लिख देते हैं। जो फर्स्ट ऑर्बिट था उसमें एन इक्वल्स टू में वन, यानी कि नंबर ऑफ ऑर्बिट कौन सा है, ये वन है। इसी तरह से जो नेक्स्ट वाला था इसका रखा गया के के बाद क्या आता है हमारा एल शेल यहां पर आता है, ये नंबर ऑफ ऑर्बिट कौन सा है भाई टू है। इसी तरह से के एल के बाद हमारा यहां पर एम आ गया और इसमें हमारे पास एन इक्वल्स टू में नंबर ऑफ ऑर्बिट ये हो गया हमारा थ्री। इसके बाद जो सबसे बाहर था ये हो गया हमारा एन, ये हो गया हमारा एन इक्वल्स टू में फोर। इसके बाद भी अगर कोई ऑर्बिट आता है तो एन के बाद O P Q R S उन ऑर्बिट्स की नेम नील बोर ने की। इस तरह का जो मॉडल था, अब इस मॉडल में जो सबसे पहला ऑर्बिट हमारा के शेल है, इसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, एल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, एम में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, एन में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, इसके लिए उन्होंने एक फॉर्मूला रखा। सो, सबसे पहला पॉइंट यहां पर हमें दिया गया है, the maximum number of electrons present in shell is given by the formula. जो भी फॉर्मूला रखा उन्होंने कि भाई हर एक जो भी शेल है उसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, उसका फॉर्मूला यहां पर लिखा गया है। और जो भी ये फॉर्मूला मैंने लिखा है ना आपके लिए, ये काफी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले को आपने याद रखना है। फॉर्मूला है two N the power two, simple formula है, ठीक है। अब जो भी हमारा के शेल है, के शेल है आपको दिखाई दे रहा है ना, ये वाला के शेल है हमारा, के वाला ऑर्बिट है। इस के वाले ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे अगर हम फॉर्मूले का यूज करके फाइंड करना चाहें तो बहुत सिंपल है। फॉर्मूला यहां पर लिख लेते हैं। फॉर्मूला हो गया हमारा टू एन दी पावर टू यहां पर रखा गया है तो टू रख देते हैं। आप यहां पर देखो के शेल के लिए हमारी एन की वैल्यू कितनी है, वन है, तो एन की जगह पर यहां पर वन पुट कर देते हैं और इसका स्क्वायर कर देते हैं। अब सिंपल सीधी बात होगी, वन का स्क्वायर वन होता है, वन को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो टू यहां पर आ जाएगा। यानी कि जो भी हमारा ये वाला के शेल है, के वाली ऑर्बिट है, इसमें सिर्फ दो ही इलेक्ट्रॉन होंगे। किस तरह से होंगे, जो यहां पर मैंने आपके लिए बनाए हैं के वाले ऑर्बिट में देखो मैंने दो यहां पर येलो डॉट्स बनाए हैं, ये येलो डॉट्स क्या हो गए हमारे दो इलेक्ट्रॉन्स हो जाते हैं, सिर्फ दो ही इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं के वाली ऑर्बिट में। इसके बाद एल वाले की बात करते हैं तो एल वाले के लिए फॉर्मूला लिख लेते हैं। फॉर्मूला हमारा वही रहेगा two N square equals to में टू, एन की जगह पर अगर हम एल की बात कर रहे हैं तो एन की जगह पर हमें कितना पुट करना है, टू पुट करना है। सो यहां पर आ जाएगा हमारा टू, इसका स्क्वायर कर देंगे। अब इसको सोल्व कर लो, टू का स्क्वायर होता है फोर, फोर को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां पर आ जाएगा हमारे पास एट, यानी कि एल वाले शेल में टोटल कितने इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, एट इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। पहले वाले में टू होंगे, उससे अगले वाले में एट होंगे। तो चलो एट बनाते हैं हम, यहां पर आठ डॉट लगा देंगे जो इलेक्ट्रॉन्स को यहां पर शो करेंगे, ठीक है। चार, पांच, छह, सात और आठ, यहां पर मैंने टोटल एट डॉट्स बना दिए हैं। ये एट डॉट, हर एक डॉट एक इलेक्ट्रॉन को शो करता है। पहले वाले में दो आएंगे, उससे अगले वाला जो एल शेल होगा उसमें एट आएंगे। इसके बाद अगर आप सोचो कि एम में कितने आएंगे, एन में कितने आएंगे, इसको भी कैलकुलेट किया जा सकता है। जस्ट आपने फॉर्मूला लिखना है, टू एन का स्क्वायर इक्वल्स टू में हमारा टू आ जाएगा, एन की वैल्यू हमें थ्री रख देनी है, इसका स्क्वायर कर देंगे। थ्री का स्क्वायर कितना होता है, नाइन। उसके बाद नाइन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो अगले वाले शेल में हमारे पास एटीन इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे। अगर हम सोचें एन में कितने आएंगे तो फॉर्मूला यहां पर लिखना है आपने, उसके बाद हमें टू लिखना है, एन की जगह पर फोर रखेंगे, इसका स्क्वायर कर देंगे फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा ये हो जाएगा हमारे पास यहाँ पर थर्टी टू इलेक्ट्रॉन्स। तो जब सबसे पहला हमारा शेल होगा, ऑर्बिट होगी, उसमें टोटल दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, उससे अगले में एट इलेक्ट्रॉन, एम वाले में एटीन, एन वाले में थर्टी टू। हर एक शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे उसके लिए ये फॉर्मूला है, फॉर्मूले का यूज करके हम फाइंड कर सकते हैं। दो यहां पर मैंने आपके लिए शेल जो है वो बना के भी दिखा दिए हैं, उसमें इलेक्ट्रॉन्स को किस तरह से शो करना है वो भी मैंने बता दिया है। अब जो भी हमारे के एल एम एन शेल है इनसे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स हैं। यहां पर हमें सबसे पहला पॉइंट दिया है the maximum number of electron that can be accommodate in the outermost orbit is eight है। जो भी हमारा यहां पर atom होगा, किसी भी एलिमेंट का atom होगा, उसके आउटर मोस्ट सेल में एट इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए। अगर एट इलेक्ट्रॉन्स हो गए, यहां पर मैं एट को सर्किल के अंदर फिट कर देता हूं, अगर एट इलेक्ट्रॉन्स हो गए तो उसको कहा जाएगा स्टेबल। अगर एट इलेक्ट्रॉन्स नहीं है तो वो atom स्टेबल नहीं होगा, वो बहुत जल्दी रिएक्ट करेगा किसी अदर एलिमेंट के साथ है। सो, हर एक atom को स्टेबल होने के लिए क्या चाहिए, अपने आउटर मोस्ट सबसे बाहरी वाला जो शेल होता है उसमें एट इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत होती है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट कहा गया है electrons are not accommodate in given shell unless their inner shell are filled, that is the shell are filled in a step wise manner. हमें यहां पर कहता है कि जो भी हमारे शेल होते हैं उनको स्टेप वाइज मैनर में फिल किया जाएगा। ऐसा नहीं है कि हम पहले इलेक्ट्रॉन्स बना दे एन वाले शेल में, नहीं, पहले जो शेल है, पहला जो शेल है सबसे पहले के वाले को फिल करना होगा, उसके बाद एल वाले को फिल करना होगा, उसके बाद एम वाले को फिल, उसके बाद एन वाले को फिल। अगर और भी इलेक्ट्रॉन्स बचते हैं तो एन के बाद ओ वाला आ जाएगा, पी वाला हो जाएगा, उनको फिल किया जाएगा। अब किस तरह से अलग-अलग एलिमेंट्स के जो एटम्स हैं उनका atomic structure होता है ये समझ लेते हैं, उनमें किस तरह से हमें के एल एम एन जो शेल है उनको फिल करना है। हमने हमारी जो अट्ठारह शुरू वाले अट्ठारह एलिमेंट्स हैं उनके atomic structure बना बना के देख लेते हैं। जो भी हमारे के एल एम एन शेल हैं वो भी उनके लिए बना लेते हैं। सो उनको बनाने के लिए चलेंगे अगले पेज पर, इन वाले रूल्स को हमें फॉलो करना होगा उसके लिए। Niels Bohr model of atom को ऑर्बिट्स के अकॉर्डिंग हमने समझ लिया है। के एल एम एन जो शेल हैं उनमें कितने कितने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे फॉर्मूले से भी हमने समझ लिया है। तो अब बारी आ जाती है प्रैक्टिस करने की। प्रैक्टिस हमें क्या करनी है, atomic structure of eighteen elements, जो भी हमारे शुरू वाले एटीन एलिमेंट्स आते हैं उनका atomic structure किस तरह से बनाया जाएगा इस चीज को समझ लेते हैं, प्रैक्टिस कर लेते हैं। सो यहां पर कुछ एलिमेंट्स लिखे गए हैं, कुछ एलिमेंट्स अगले पेज पर लिखे गए हैं। सभी का atomic structure हम बनाएंगे। atomic structure बनाने के लिए क्या चाहिए हमें, देखो हमें एलिमेंट चाहिए, उसका सिंबल चाहिए। तो जो ये वाली लाइन आपके लिए रखी गई है यहां पर एलिमेंट का नाम है, अगली वाली लाइन में जो एलिमेंट है उनके सिंबल रखे गए हैं। इससे आगे एक लाइन और यहां पर हम बनाएंगे और इस वाली लाइन में क्या रखेंगे, एटॉमिक नंबर रखेंगे। जो भी हमारे एलिमेंट है इनका एटॉमिक नंबर क्या होता है, एनसीईआरटी बुक में भी आपको ये देखने को मिल जाएगा। So hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, इसके बाद nitrogen, oxygen, fluorine and neon, इनका जो एटॉमिक नंबर है सीक्वेंस में मैं आपके लिए लिख देता हूं। हाइड्रोजन का वन होता है, हीलियम का टू होता है, लिथियम का थ्री होता है, बेरिलियम का होता है फोर, इसके बाद बोरोन का होता है फाइव, कार्बन का सिक्स होता है, नाइट्रोजन का सेवन, ऑक्सीजन का एट होता है, फ्लोरीन का नाइन होता है और नियोन का टेन होता है। तो शुरू वाले जो 18 एलिमेंट्स हैं उनमें से 10 एलिमेंट्स हमने यहां पर ले लिए। अब सबसे पहले बात करेंगे हाइड्रोजन की। हाइड्रोजन मतलब जो भी हमारा atom का स्ट्रक्चर है, हाइड्रोजन का स्ट्रक्चर कैसा होगा? देखो सिंपल है, सबसे पहले तो सेंटर में हमें इस तरह से न्यूक्लियस बना लेना है, ठीक है। ये हमारा सेंटर में न्यूक्लियस हो गया है। अब इस न्यूक्लियस के अराउंड हमारी सबसे पहले ऑर्बिट आ जाएगी। सबसे पहले ऑर्बिट में हमारे पास कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? टोटल हम दो इलेक्ट्रॉन्स रख सकते हैं, ठीक है। हमारे पास जितना एटॉमिक नंबर होता है उतने ही इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो भाई इसमें एक, इसका एटॉमिक नंबर वन है तो इसमें सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन होगा। उस इलेक्ट्रॉन को यहां पर के शेल में डाल देंगे, ठीक है। ये हमारा हो गया है एक इलेक्ट्रॉन। ये किसका हो जाएगा? एच फोर हाइड्रोजन का atomic structure हमने यहां पर बना दिया। दैट्स इट, इतना ही काम है। इसके अलावा बात करेंगे यहां पर हीलियम की। अब यहां पर फिर से हमें क्या करना है, सेंटर में इस तरह से न्यूक्लियस बना लेना है, फर्स्ट ऑर्बिट बना लेनी है। इसका एटॉमिक नंबर टू है तो इसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, जितना एटॉमिक नंबर उतने ही इलेक्ट्रॉन्स होंगे। तो यहां पर हमें इस तरह से दो इलेक्ट्रॉन्स बना देने हैं, एक इलेक्ट्रॉन इस तरफ बना दो, एक इस तरफ बना दो। ये किसका atomic structure हमने बना दिया है, एच ई यानी कि हीलियम का बना दिया। इसी तरह से नेक्स्ट हमारे पास क्या होगा भाई, हमें बनाना है अब लिथियम का, जिसका एटॉमिक नंबर होता है थ्री। तो यहां पर भाई हम इस तरह से डॉट बनाएंगे। यहां पर हमारा सबसे पहला शेल आ गया, इसमें एटॉमिक नंबर थ्री है तो कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, टोटल थ्री होंगे। फर्स्ट वाला जो शेल है उसमें हम कितने रख सकते हैं, सिर्फ दो ही रख सकते हैं। तो फर्स्ट वाले शेल में हमने दो इलेक्ट्रॉन्स रख दिए, लेकिन इसके पास तो तीन है ना भैया, एक इलेक्ट्रॉन कहां पर जाएगा, उसके लिए हमें नेक्स्ट वाला शेल यहां पर बनाना होगा। तो नेक्स्ट वाला शेल हमने बनाया और एक इलेक्ट्रॉन जो बचा है वो यहां पर हमने रख दिया। तो भाई हाइड्रोजन का हो गया, हीलियम का हो गया, उसके बाद यहां पर ये हो जाता है लिथियम का। स्टेप वाइज मैनर जो होता है उस तरह से हमें फिल करना है हर एक शेल को। सबसे पहले फर्स्ट वाले शेल को फिल किया जैसे हमने लिथियम में किया है, उसके बाद जो इलेक्ट्रॉन बचेंगे वो नेक्स्ट वाले शेल में चले जाएंगे। इसके बाद बात करेंगे बेरिलियम की, तो बेरिलियम में न्यूक्लियस बना लो भाई, इसमें फर्स्ट ऑर्बिट बना लो और सेकंड ऑर्बिट भी साथ-साथ बना लेते हैं। जो टोटल इसमें चार हैं तो चार में से दो तो हमारे फर्स्ट वाले ऑर्बिट में आ जाएंगे, जो बचे दो हैं वो इससे अगले वाले ऑर्बिट में यहां पर आ जाएंगे। ये किसका हो गया हमारा atom, किसका स्ट्रक्चर हो गया ये बी ई यानी कि बेरिलियम का हो गया। इसी तरह से boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine और नियोन का खुद से भी ट्राई करके देखो। तो यहां पर नेक्स्ट मैं बनाता हूं, किसका बनाना है अब मुझे, बोरोन का बनाना है। तो भाई सेंटर में न्यूक्लियस हो गया फर्स्ट वाला जो है, इसमें हमारे पास यहां पर टोटल दो इलेक्ट्रॉन्स बना देता हूं, दो इलेक्ट्रॉन्स इसके बना दिए। और अब अगला शेल भी मुझे बनाना होगा। बोरोन में टोटल कितने होते हैं, एटॉमिक नंबर फाइव होता है, टोटल पांच ही इलेक्ट्रॉन होंगे। दो शुरू वाले में आ गए तो बचे हुए जो तीन हैं वो इससे नेक्स्ट वाले शेल में यहां पर बना देता हूं। ये हो जाएगा मेरा atom किसका भाई, बोरोन का। इसी तरह से नेक्स्ट जो कार्बन है उसका बना लेते हैं भाई। कार्बन के लिए यहां पर सेंटर में न्यूक्लियस हो गया हमारा, फर्स्ट ऑर्बिट बना लिया हमने, सेकंड ऑर्बिट बना लिया। अब हमारे पास फर्स्ट वाले ऑर्बिट में टोटल दो एटम्स हमने डाल दिए। टोटल कितने एटम्स हैं भाई, छह हैं। शुरू में हमने दो डाल दिए, बचे हुए जो चार हैं उनको यहां पर इस तरह से रख दिया जाएगा अगले वाले ऑर्बिट में। ये हमारा हो गया है यहां पर कार्बन का स्ट्रक्चर। कार्बन के बाद किसकी बारी आएगी, नाइट्रोजन की, जिसका एटॉमिक नंबर सेवन होता है। तो सबसे पहले न्यूक्लियस बनाया हमने, न्यूक्लियस के बाद हमारे पास नेक्स्ट ऑर्बिट बनाया और इससे अगले वाला ऑर्बिट भी बना लेते हैं। तो सेवन जो है, सेवन जो है उसके दो इलेक्ट्रॉन तो आ जाएंगे हमारे फर्स्ट वाले ऑर्बिट में। उसके बाद जो अगले हैं वो कौन से में आ जाएंगे, इससे नेक्स्ट वाले ऑर्बिट में। कितने आएंगे टोटल, पांच आएंगे। ध्यान से हमें पांच यहां पर बना लेने हैं। शुरू वाले में दो आ गए, उससे अगले वाले में पांच हमने बना दिए। इसके बाद बारी आएगी ऑक्सीजन की। तो भाई ऑक्सीजन का यहां पर बना लेते हैं। ऑक्सीजन का हमारा यहां पर हो गया न्यूक्लियस, फर्स्ट ऑर्बिट हमने बना लिया, सेकंड ऑर्बिट हमने बना लिया। अब इसमें टोटल एट आते हैं। शुरू वाले में हमारे दो आ जाएंगे, उसके अलावा कितने बचेंगे, छह बचेंगे। तो यहां पर अगले वाले में हमें टोटल छह बना देने हैं, ठीक है, तीन चार पांच और टोटल छह यहां पर हमने इलेक्ट्रॉन्स बना दिए हैं। ये हो गया हमारा किसका भाई, ऑक्सीजन का। इससे पहले वाला जो हमने बनाया था ये था हमारा नाइट्रोजन के लिए। ऑक्सीजन के बाद फ्लोरीन और नियोन का भी बना लेते हैं। तो भाई फ्लोरीन के लिए न्यूक्लियस हो गया, हमारी फर्स्ट ऑर्बिट आ गई, उसके बाद सेकंड ऑर्बिट भी बना लेते हैं। ये हम बना रहे हैं फ्लोरीन के लिए। तो शुरू वाले दो इलेक्ट्रॉन्स हमारे फर्स्ट ऑर्बिट में, उसके अलावा हमारे पास कितने बचेंगे भाई, हमारे पास देखो शुरू वाले में दो आ गई तो सात बचेंगे। अब सात इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो हमें इस अगले वाले ऑर्बिट में बनाने हैं। चार हो गए, ये पांचवा, छठा और सात इलेक्ट्रॉन्स हमने बना दिए हैं। फ्लोरीन का atomic structure इस तरह का हो जाएगा। इसके बाद नियोन आता है जिसका एटॉमिक नंबर टेन होता है। तो भाई नियोन के लिए यहाँ पे सबसे पहले हम न्यूक्लियस बना लेते हैं। फर्स्ट ऑर्बिट बना लिया, ये हमारा सेकंड ऑर्बिट हो गया। तो अब इसमें सबसे पहले वाले में कितने हो गए हमारे, जो भी दो एटम्स हैं, दो इलेक्ट्रॉन्स हैं सॉरी, वो हमने बना दिए। अब इसके बाद जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स हैं वो बना देते हैं। कितने बचेंगे, दो तो हमने बना दिए दस में से, अब आठ बचेंगे, तो आठ अगले में आ जाएंगे। यहां पर कर देते हैं एक दो तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ यहाँ पर हमने बना दिए हैं, ठीक है। जो भी हमारा यहाँ पर वन से लेके टेन तक एटॉमिक नंबर वाले एलिमेंट्स थे उनके यहाँ पर हमने क्या बना दिए हैं भाई, atomic structure बना दिए हैं। चैप्टर के शुरू में क्या पढ़ा था आपने, एक क्वेश्चन मैंने कहा था ना हमारे माइंड में आएगा कि एक atom, एक एलिमेंट का atom दूसरे एलिमेंट के atom से किस तरह से अलग है। तो आप देखो हाइड्रोजन का जो है वो इस तरह का atom का स्ट्रक्चर होता है, नियोन का इस तरह का होता है। तो डिफरेंस आपको साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि भाई इसमें सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, इसमें यहां पर 10-10 इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसमें सिर्फ एक ही ऑर्बिट है, इसमें यहां पर टोटल दो ऑर्बिट होते हैं। अब ये जो हमारे 18 में से 10 के तो हमने बना लिए, आठ अभी भी बचे हैं, आठ और बनाएंगे, उनके लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। वन से लेके टेन तक एटॉमिक नंबर वाले जो भी हमारे एलिमेंट्स थे पीछे वाले पेज पर उनके atomic structure हमने बना लिए। आगे वाले जो हमारे इलेवन से लेके एटीन तक आते हैं उनके atomic structure बनाएंगे। एक इंपॉर्टेंट चीज और बता देता हूं आपको, जो इंपॉर्टेंट चीज है उसका नाम है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है भाई, सिंपल चीज होती है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। जैसे हमारे पास कोई एटॉमिक नंबर है इलेवन, यानी कि इलेवन इलेक्ट्रॉन्स होंगे इसमें। पहले वाले शेल में कितने आ सकते हैं भाई, दो आ सकते हैं, कोमा लगा लो। उसके बाद अगले में कितने आ सकते हैं भाई, टोटल आ सकते हैं अगले में एट। इसके बाद इससे अगले में कितने आएंगे, देखो टू और एट ये हो गए टेन, तो एक इले-, यहां पर इलेक्ट्रॉन बचेगा, उससे अगले वाले में आ जाएगा। इसको कहा जाता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। ये हर एक एलिमेंट जो होता है उसकी हम करने वाले हैं। जैसे यहां पर हमारा एम जी है, पहले वाले में आ जाएगा टू, उसके अगले वाले में एट, उससे अगले वाले में टू। अगर सभी को ऐड करोगे तो टोटल यहां पर ट्वेल्व हो जाता है। इसी तरह से अगला जो है यहां पर एल्यूमिनियम, इसका क्या हो जाएगा टू एट थ्री हो जाएगा, इससे अगले का हमारा टू एट फोर हो जाएगा, इससे अगले का हमारा यहां पर टू एट फाइव हो जाएगा, इससे अगले का हमारा टू एट सिक्स हो जाएगा, इससे अगले का टू एट सेवन हो जाएगा, एंड इससे अगले का हमारा टू एट और फिर यहां पर एट हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की जाती है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का सीधा सा मतलब ये होता है कि सबसे पहला जो शेल होता है उसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं भाई, सभी में देखो आप शुरू वाले में आपको टू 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 ही दिखाई देगा, उससे अगले वाले में कितने आ सकते हैं एट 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 एट, सभी में एट दिखाई देगा। और उसके बाद जो इलेक्ट्रॉन्स बचेंगे वो हमें लिखते हुए जाना है। सिंपल है ना इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो जो भी हमारे एलिमेंट्स होंगे उनका एटॉमिक नंबर जो भी आपको दिया हो उनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किस तरह से करनी है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। चलो अब बात करते हैं हम Na यानी कि सोडियम की। सोडियम में हमारा जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, इसी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का यूज करके इसका atomic structure इजी बना सकते हैं। सबसे पहले वाले शेल में टू आएंगे, उससे अगले वाले में एट आएंगे, उससे अगले वाले में वन इलेक्ट्रॉन आएगा। तो ये वाला मैंने मतलब मैंने पहले से ही कुछ स्ट्रक्चर बना के रखे हैं, जस्ट हमें इलेक्ट्रॉन्स यहां पर बनाने हैं। तो जो भी हमारा सबसे पहला वाला है ये है Na यानी कि सोडियम के लिए। इसके सबसे पहले वाले शेल में जैसे यहाँ पर देखो मैंने दो इलेक्ट्रॉन्स बना दिए, इससे अगले वाले में मुझे कितने बनाने हैं, टोटल एट बनाने हैं। तो one two three four five six seven और कहीं पर जगह होगी तो एट, टोटल इसमें मैंने एट बना दिए। इसके बाद इसके अगले वाले में कितने बनाने हैं, सिर्फ एक ही आएगा, तो यहां पर हमारा एक इलेक्ट्रॉन आ जाता है। सिंपल हो गया, ये हो गया हमारा सोडियम का atomic structure. इसी तरह से सोडियम के बाद मैग्नीशियम का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है इसका यूज करके मैग्नीशियम के लिए बना लेते हैं। तो यहां पर मैंने लिख लिया Mg, पहले वाले शेल में आ जाएंगे यहां पर दो, इसके बाद जो हमारा शेल आएगा उसमें टोटल हमें एट करने हैं। तो one two three four five six seven और एट हमने कर दिए। इसके बाद जो नेक्स्ट है उसमें कितने आएंगे, अगले वाले में यहां पर आ जाएंगे टू इलेक्ट्रॉन्स। तो यहां पर हम टू इलेक्ट्रॉन्स बना देते हैं। जो भी मैग्नीशियम है उसका atomic structure इस तरह का हो जाएगा। मैग्नीशियम के बाद बात करेंगे एल्यूमिनियम की, आप खुद से भी बना सकते हो इनको, ठीक है। तो एल्यूमिनियम के फर्स्ट वाले में टू आ गए, उससे अगले वाले में हमारे पास कितने आएंगे, three four five six seven और एट आ गए। इससे अगले वाले में कितने आएंगे, एल्यूमिनियम के लिए हम बना रहे हैं तो आखिरी वाला जो शेल होगा इसमें थ्री आएंगे, तो यहां पर हमें थ्री बना देने हैं। वन आ गया, टू आ गया और यहां पर थ्री बना दिया हमने। ये वाला किसके लिए है भाई, ए एल यानी कि एल्यूमिनियम के लिए। इसी तरह से सिलिकॉन के लिए हम बना सकते हैं, टू एट फोर रखना है हमें, यानी कि सबसे पहले वाले में आएंगे हमारे पास टू, उससे अगले वाले में हमारे पास आएंगे एट, बना रहा हूं मैं साथ साथ में फोर फाइव सिक्स सेवन, ये एट हो गया। और इससे अगले वाले में कितने आएंगे सिलिकॉन के लिए, फोर आ जाएंगे। तो यहां पर आखिरी वाला जो शेल है वन टू थ्री और फोर यहां पर मैंने बना दिए। ये हो गया मेरा एस आई यानी कि सिलिकॉन के लिए। सिलिकॉन के बाद यहां पर बारी आ जाएगी फास्फोरस की। फास्फोरस में हमारे पास सबसे पहले तो टू इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे सबसे पहले वाले शेल में, उसके बाद अगला जो शेल है उसमें एट बना देने हैं, three four five six seven eight मैंने बना दिए। इसके बाद यहां पर कितने आएंगे अगले वाले में, फाइव, जो आउटर मोस्ट शेल है इसमें वन टू थ्री फोर और फाइव यहां पर मैंने बना दिए, ठीक है। ये किसके लिए हो गया मेरा, पी यानी कि फास्फोरस के लिए हो गया। इसी तरह से हमारे पास भाई सल्फर, क्लोरीन और आर्गन है, इनके लिए भी बना लेंगे। तो सल्फर के लिए यहां पर बनाते हैं टू एट सिक्स इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, तो पहले वाले शेल में यहां पर आ जाएंगे टू, उसके बाद अगले वाले में हमें एट बना देने हैं, one two three four five six seven eight बना दिए। और इससे आगे हमें कितने करने हैं, सिक्स करने हैं। तो आउटर मोस्ट शेल में one two three four five six मैंने बना दिए। इसी तरह से अगला हमारा क्लोरीन है टू एट सेवन है, तो पहले वाले शेल में हमारे पास टू, अगले वाले में हम बना देंगे यहाँ पर one two three four five six seven और एट। इससे अगले वाले में कितने बनेंगे, सेवन बनेंगे। तो भाई काउंट करके बनाओ, one two three four five six seven. ये हमारा atomic structure किसका हो गया भाई, क्लोरीन का हो गया। और इससे पहले हमने यहाँ पर सल्फर का बनाया है, इनका नाम भी लिखते चलेंगे। तो ये सल्फर के लिए है, ये हमारा Cl यानी कि क्लोरीन के लिए है। अभी एक हमारा बचा है आर्गन वाला, आर्गन के लिए बना देते हैं, टू एट एट है, तो पहले वाले में टू, इससे अगले वाले में हमारे हो जाएंगे एट, तो थ्री मैंने बना दिए, four five six seven eight हो गए। इससे अगले वाले में भी one two three four five six seven और एट। इस तरह से जो भी हमारे शुरू वाले एटीन एलिमेंट्स हैं इनके atomic structure आपको बनाने आने चाहिए। आपको इनका जो भी एटॉमिक नंबर है वो भी पता होना चाहिए, क्योंकि एग्जाम में atomic structure से रिलेटेड और जो भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है इससे रिलेटेड क्वेश्चन जरूर आता है। जो भी हमारे atomic structure हैं शुरू वाले एटीन एलिमेंट्स के समझने के बाद अब इस चैप्टर में हमें जो समझना है ना वो काफी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और कॉन्सेप्ट का नाम होगा वैलेंसी। क्या होती है वैलेंसी, इसको समझने के लिए मूव करेंगे नेक्स्ट पेज पर। पीछे वाले पेजेस पर हमने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन समझ ली है, इसके अलावा जो एलिमेंट्स का atomic structure होता है वो भी हमने समझ लिया है। अलग-अलग एलिमेंट्स के अलग-अलग atomic structure हमने समझ लिए हैं। अब आसानी से हम समझ सकते हैं वैलेंसी को। वैलेंसी को समझने के लिए हमारे पास यहां पर दिया है every element tends to have eight electrons in its outermost shell. जो भी वैलेंसी है उसमें क्या करता है, हर एक एलिमेंट चाहता है कि उसके आउटर मोस्ट शेल में एट इलेक्ट्रॉन्स हो जाएं। अगर एट इलेक्ट्रॉन्स हो जाते हैं तो वो जो atom होगा हमारा वो स्टेबल हो जाता है, वो एलिमेंट स्टेबल होता है। अब एट इलेक्ट्रॉन हर एक के आउटर मोस्ट शेल में तो नहीं होते, किसी के में वन होता है, किसी में टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, कोई कोई ऐसा होता है जिसमें एट इलेक्ट्रॉन्स होते हैं आउटर मोस्ट शेल में। जैसे यहां पर मैंने एग्जांपल के लिए लिखा है carbon, nitrogen, oxygen, neon, sodium, calcium, magnesium. Calcium का एटॉमिक नंबर नहीं पता है तो मैंने आपके लिए यहां पर लिख दिया है ट्वेंटी। जो हमारी यहां पर ये वाली लाइन है इसमें एटॉमिक नंबर लिख दिए गए हैं जो भी एलिमेंट्स मैंने यहां पर लिखे हैं। उसके बाद जो भी यहां पर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो मैंने यहां पर लिख दी है। आई होप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने में कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। सिंपल है ना। सिक्स अगर इलेक्ट्रॉन्स हैं तो पहले वाले शेल में हो जाएंगे टू, उससे अगले में बचे हुए जो भी एलिमेंट्स इलेक्ट्रॉन्स हैं वो लिख देने हैं, ठीक है। इसी तरह से हमने nitrogen, oxygen, neon, sodium, calcium और मैग्नीशियम के यहां पर लिख दिए हैं। अब हर एक एलिमेंट क्या चाहता है, हर एक एलिमेंट की ये चाहत है कि उसके आखिरी जो शेल है उसमें एट इलेक्ट्रॉन्स हो जाएं। अब हमारे पास क्या-क्या होंगे, हमारे पास कुछ ऐसे एलिमेंट्स होंगे जिसके आउटर मोस्ट शेल में वन इलेक्ट्रॉन होगा, किसी के में टू होगा, किसी के में थ्री होगा, ठीक है। हमारे पास किस तरह के होंगे, एक टाइप होगा हमारे पास एलिमेंट्स का जिसमें इतने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, किसी में वन होगा, किसी में टू बचा होगा, लास्ट शेल में किसी में थ्री बचा होगा। और कुछ ऐसे होंगे जिसके आउटर मोस्ट शेल में किसी में पांच होंगे, किसी में छह होंगे और किसी में सात होंगे।
अगर किसी में आठ आते हैं, जैसे यहाँ पर आप नियोन का एग्जाम्पल ले लो, नियोन में यहाँ पर जो भी हमारा नियोन है इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को देखो, टू और एट है। इसके आउटर मोस्ट जो सबसे लास्ट वाला शेल है उसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, एट हैं, तो इसकी वैलेंसी कितनी हो जाएगी, इसके सामने यहाँ पर लिख देंगे वैलेंसी के लिए, यहाँ पर हम एक लाइन बना लेते हैं, ठीक है। इसकी वैलेंसी कितनी हो जाएगी, अगर कोई पहले से फिल है, पूरी तरह से ये फिल है, इसकी चाहत है आठ होने चाहिए और आठ इसके पास हैं, तो इसकी वैलेंसी कितनी हो जाएगी भाई, इसकी वैलेंसी हो जाएगी जीरो। इस बात को ध्यान रखना है, नियोन हमारा पहले से स्टेबल हो जाता है, ठीक है। अगर आउटर मोस्ट शेल में एट है तो वैलेंसी जीरो हो जाएगी। अब हम बात करते हैं अगर किसी के लास्ट में वन है, टू है या फिर थ्री है, ठीक है, और किसी के लास्ट में जो है ना वो फोर भी होगा, ठीक है। अब अलग-अलग केसेस होंगे हमारे, जो भी हमारे लास्ट ऑक्टेट में, मतलब ऑक्टेट बनाने के लिए, ऑक्टेट का मतलब है एट इलेक्ट्रॉन्स करने के लिए, अगर किसी के लास्ट में वन है, जैसे यहां पर सोडियम का एग्जाम्पल हम ले लेते हैं भाई, इसका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है एन ए यानी कि सोडियम का, वो हमारे पास है टू है, एट है और वन है। इसको क्या जरूरत है आउटर मोस्ट शेल में करने के लिए, आउटर मोस्ट शेल में एट इलेक्ट्रॉन्स करने के लिए इसको कितने की जरूरत है, सात की जरूरत है। अब या तो हम इसमें सात ऐड कर सकते हैं या फिर हम इसमें से एक हटा देते हैं, माइनस वन मैं कर देता हूं। अगर लास्ट वाला जो इलेक्ट्रॉन है मैं इसको हटा देता हूं यहां से, तो लास्ट शेल कौन सा होगा, लास्ट शेल हमारा ऑलरेडी फिल हो जाएगा। समझ में आई बात है। या तो इसको मैं सात इलेक्ट्रॉन्स दे दूं या इसमें से ये एक इलेक्ट्रॉन है इसको हटा दूं। अगर यहां से एक इलेक्ट्रॉन को मैं हटा दूंगा तो लास्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे, फिर एट आ जाएगा, यानी कि के एल वाला जो शेल होगा उसमें एट इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे, तो सोडियम स्टेबल हो जाएगा। अब सीधी सी बात ये समझो कि भाई सात इसको देने के लिए ज्यादा एनर्जी चाहिए, एक हटाने के लिए कम एनर्जी चाहिए। अगर हमें एक बदलाव करना है तो कम एनर्जी की जरूरत है, सात बदलाव करने हैं तो ज्यादा एनर्जी की जरूरत होगी। तो किसी के भी लास्ट में अगर वन, टू और थ्री आता है या फिर फोर भी आ जाता है, इलेक्ट्रॉन्स आते हैं, किसी के लास्ट में वन आएगा, किसी के लास्ट शेल में टू होगा, किसी के में थ्री होगा और किसी के में फोर होगा, तो वो ही उसकी वैलेंसी हो जाएगी। जैसे एग्जाम्पल के लिए हमारे पास कार्बन है, इसके लास्ट शेल में हमारे पास कितने हैं भाई, फोर हैं, तो इसकी वैलेंसी कितनी हो जाएगी, फोर हो जाएगी। इसी तरह से नाइट्रोजन में देखो हमारे पास यहां वन से लेके फोर वाले नहीं है ना, तो इसकी वैलेंसी बाद में बताऊंगा मैं आपको आइडेंटिफाई करना। अब यहां पर देखो सोडियम के लास्ट में हमारे पास लास्ट वाले शेल में एक इलेक्ट्रॉन है, तो इसकी वैलेंसी कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी। इसी तरह से इस कैल्शियम हमारे पास है, लास्ट इलेक्ट्रॉन कितने हैं लास्ट शेल में, टू हैं, तो इसकी वैलेंसी टू हो जाएगी। इसी तरह से मैग्नीशियम में लास्ट वाले शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो इसकी वैलेंसी यहां पर कितनी हो जाएगी भाई, टू हो जाएगी।
अब यहाँ पर अगर किसी में, मतलब हमने क्या समझ लिया, अगर किसी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने पर किसी एलिमेंट के लास्ट शेल में जो कोई इलेक्ट्रॉन्स हैं वन आ जाए तो वही उसकी वैलेंसी होगी, टू आ जाए तो वही उसकी वैलेंसी होगी, थ्री आ जाए तो वही उसकी वैलेंसी होगी, और जैसे कार्बन में फोर आया है तो वही उसकी वैलेंसी हो जाएगी। अब सेकंड केस आता है हमारा, सेकंड केस किसका है भाई, फाइव सिक्स सेवन का, ये हमारा सेकंड केस होता है। सेकंड केस को समझना यहाँ पर, जैसे नाइट्रोजन का मैं एग्जांपल ले लेता हूं। नाइट्रोजन हमारा यहाँ पर है, नाइट्रोजन में हमारे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है, टू और फाइव है। भाई एट बनाने के लिए जरूरत कितनी है, एट बनाने के लिए क्या कर सकते हैं हम, इस लास्ट वाले में या तो मैं थ्री ऐड कर दूं, प्लस कर दूं, या फिर इसमें से फाइव मैं हटा लूं। आसान तरीका कौन सा है, जहां पर कम बदलाव हमें करने पड़े। अगर हमें थ्री ऐड करना है, ठीक है ना, अगर हमें थ्री ऐड करना है तो ये वाला इजी तरीका हो जाएगा। फाइव अगर हमें हटाना है यहां से, उसमें ज्यादा एनर्जी की जरूरत होगी, कम बदलाव करना है कम एनर्जी, ज्यादा बदलाव करना है ज्यादा एनर्जी की जरूरत होती है। तो यहां पर आसान चीज क्या होगी कि हम थ्री जो है ना इसमें ऐड कर दें, ठीक है। तो अगर हम इसमें थ्री ऐड करेंगे तो थ्री ऐड करने के लिए हमारे पास क्या होगा, थ्री ऐड करेंगे तो थ्री ही इसकी वैलेंसी हो जाएगी। अब तरीका मैं बताता हूं, वैलेंसी अगर लास्ट शेल में हमारे पास फाइव सिक्स या फिर सेवन आ जाए तो हमें क्या करना है, एट में से सब्ट्रैक्ट कर देना है। एट में से फाइव को सब्ट्रैक्ट कर दो तो कितना आ गया, थ्री आ गया। तो हमारी वैलेंसी कितनी हो जाएगी नाइट्रोजन की, थ्री हो जाएगी। इसी तरह से ऑक्सीजन के लास्ट शेल में कितना है भाई, सिक्स है, तो इसमें से एट माइनस सिक्स कर देंगे तो ऑक्सीजन की वैलेंसी कितनी हो जाएगी, टू निकल कर आ जाएगी। जो भी ऑक्सीजन की वैलेंसी है इसके सामने यहां पर लिख देते हैं। तो दो केस मैंने आपको सिखाए। अगर किसी के लास्ट शेल में हमारे पास फोर है तो उसकी वैलेंसी फोर ही होगी, किसी के लास्ट शेल में एक दो तीन इलेक्ट्रॉन है तो वही उसकी वैलेंसी होगी। अगर फोर से ज्यादा हो जाए, फाइव हो जाए, सिक्स हो जाए, सेवन हो जाए, तो एट में से हमें फाइव को, सिक्स को, सेवन को सब्ट्रैक्ट करना है, जो भी नंबर मिलेगा वो उसकी वैलेंसी होगी। दो तरीके से मैंने आपको समझा दिया है और कई सारे एलिमेंट्स की वैलेंसी भी फाइंड करना मैंने आपको सिखा दिया है एग्जाम्पल के साथ है। अब जो भी हमारे एलिमेंट होते हैं उनका एटॉमिक मास क्या होता है, एटॉमिक नंबर क्या होता है, ये सारी चीजें भी हमें इसी चैप्टर में समझनी है। तो उनको समझने के लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। वैलेंसी के बाद चैप्टर में हमारा कॉन्सेप्ट आता है atomic number and mass number. Atomic number क्या होता है, मास नंबर क्या होता है, किस तरह से इनको कैलकुलेट किया जाता है, डेफिनेशन से और एग्जांपल से आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं। सबसे पहले बात करते हैं एटॉमिक नंबर की। जो भी एटॉमिक नंबर होता है उसको डिनोट किया जाता है जेड से। इस बात का आपने ध्यान रखना है। जेड कहीं पर लिखा हो उसका मतलब समझ जाना है एटॉमिक नंबर की बात हो रही है। अब एटॉमिक नंबर की डेफिनेशन में दिया है the total number of protons lying in nucleus of any atom is called the atomic number. किसी भी एलिमेंट में कितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स हैं, प्रोटॉन्स यहां पर अंडरलाइन कर देता हूं मैं इसको, कितने प्रोटॉन्स हैं किसी भी atom में उसी से डिसाइड होता है एटॉमिक नंबर। जितने प्रोटॉन्स होते हैं वही उसका एटॉमिक नंबर होता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए यहां पर आपको बता देता हूं मैं, आपको पता है ना सी से हम कार्बन को डिनोट करते हैं, कार्बन में नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कितने होते हैं, 6 होते हैं, तो इसका एटॉमिक नंबर 6 हो जाता है। इसी तरह से ऑक्सीजन ले लेते हैं, ऑक्सीजन में कितने होते हैं प्रोटॉन्स, आप कहोगे 8, तो एटॉमिक नंबर इसका हो जाएगा 8। इसी तरह से जो भी हमारे प्रोटॉन्स होते हैं किसी भी एलिमेंट के atom में कितने नंबर ऑफ प्रोटॉन हैं वही उसका एटॉमिक नंबर होता है। तो डेफिनेशन ध्यान रखना और एग्जाम्पल भी मैंने यहां पर बता दिया है। क्वेश्चन कुछ इस तरह से आएगा कि कार्बन में 6 प्रोटॉन्स होते हैं, एटॉमिक नंबर बताओ। भाई जितने प्रोटॉन वही उसका एटॉमिक नंबर होगा, ये बात आपने ध्यान रखनी है। चलो अब बात करते हैं नेक्स्ट हम मास नंबर की। मास नंबर में हमें दिया है it is the sum of number of protons and neutrons lying in the nucleus of an atom. Mass number क्या होता है भाई? मास नंबर में जितने प्रोटॉन्स होते हैं और जितने न्यूट्रॉन्स होते हैं उन दोनों को हमें ऐड कर देना होता है तो मास नंबर बन जाता है। तो मास नंबर का एक फॉर्मूला बना सकते हैं हम, मास नंबर इक्वल्स टू में होता है नंबर ऑफ प्रोटॉन्स प्लस में नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स। न्यूक्लियस में सारा का सारा मास होता है, ये मैंने आपको पीछे वाले पेजेस पर बताया था। और न्यूक्लियस में दो ही चीजें होती हैं, कौन कौन सी? प्रोटॉन्स होते हैं और न्यूट्रॉन्स होते हैं। दोनों को ऐड कर दो, कितने प्रोटॉन्स हैं कितने न्यूट्रॉन्स हैं, दोनों को ऐड कर देंगे तो मास नंबर हमें मिल जाएगा। एग्जाम्पल से समझा देता हूं, कार्बन का एग्जाम्पल ले लेते हैं। यहां पर कार्बन में हमारे पास 6 प्रोटॉन्स होते हैं, 6 न्यूट्रॉन्स होते हैं, तो उसका मास नंबर कितना हो जाएगा 12। और जो भी मास नंबर होता है उसको यूनिट में डिसाइड किया जाता है, कैलकुलेट किया जाता है। तो जो भी हमारा यहां पर कार्बन है उसका मास कितना हो जाएगा 12 यूनिट्स हो जाएगा। ये किसके लिए फाइंड किया है हमने? कार्बन के लिए। इस चीज को यहां पर लिख देता हूं। इसी तरह से सोडियम की बात कर लेते हैं, यानी कि Na, सोडियम का सिंबल Na होता है। Na में नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कितने होते हैं और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कितने होते हैं एनसीईआरटी बुक के टेबल में दिया गया है। सोडियम में 11 प्रोटॉन्स होते हैं और जो न्यूट्रॉन्स है वो होते हैं 12। 11 प्लस में 12 करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा 23 यूनिट्स। जो भी यहां पर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स हैं, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स हैं, एनसीईआरटी के टेबल में, एनसीईआरटी बुक जो आपकी है इसी चैप्टर में टेबल में दिया गया है, ठीक है। Number of protons 11, number of neutrons 12 होते हैं, दोनों को ऐड कर दो तो सोडियम का जो मास है वो हो जाएगा 23 यूनिट्स। आसानी से इसको कैलकुलेट किया जा सकता है। आई होप एटॉमिक नंबर किस तरह से फाइंड करना है और मास नंबर किस तरह से फाइंड करना है ये क्लियर आपको हो गया होगा। अब जो चैप्टर का हमारा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है जिसमें हम आइसोटोप्स और आइसोबार्स को समझेंगे, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आइसोटोप्स और आइसोबार्स से क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में बनते रहे हैं, तो दोनों कॉन्सेप्ट को समझने के लिए मूव करेंगे नेक्स्ट पेज पर। चैप्टर में हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आता है आइसोटोप्स और आइसोबार्स। दोनों को हमें बहुत डिटेल में समझना होगा, एग्जाम्पल भी इनके याद करने होंगे क्योंकि एग्जाम में एग्जाम्पल आते हैं। सो यहां पर आइसोटोप्स की डेफिनेशन में हमें दिया गया है isotope of atoms the same element having same atomic number and different mass number. Important क्या है उस चीज को अंडरलाइन करते हैं, same atomic number different mass number. अगर किसी भी एलिमेंट का एटॉमिक नंबर सेम है और मास नंबर अलग-अलग है तो वो आइसोटोप्स होते हैं। एग्जाम्पल मैं दूंगा लेकिन उससे पहले फिर से रिपीट करके बताता हूं। सेम एटॉमिक नंबर हो और मास नंबर अलग-अलग हो जाए तो उसे आइसोटोप्स कहा जाता है। जैसे हाइड्रोजन होता है, हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप्स होते हैं, प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम। ये तीन आइसोटोप्स होते हैं हाइड्रोजन के। अब जो भी हमारा एलिमेंट होता है उसके आइसोटोप्स या आइसोबार्स को लिखा किस तरह से जाता है, किस तरह से शो किया जाता है, उस चीज को समझो। जैसे हमारे पास कार्बन होता है तो कार्बन का सिंबल मैंने सी लिख दिया है। अब जो भी कार्बन का सिंबल सी लिखा है इसमें दो पार्ट, एक लाइन इसके यहां ऊपर लिख सकते हैं, एक लाइन नीचे लिख सकते हैं। ऊपर की तरफ जो भी हमारा कार्बन है इसका मास लिखा जाएगा। कार्बन का मास कितना होता है, 12 होता है। उसके बाद नीचे की तरफ जहां मैंने निशान लगाया है वहां पर इसका एटॉमिक नंबर लिखा जाता है। फिर से बता देता हूं, ऊपर की तरफ मास लिखा जाता है और जो भी नीचे वाला पार्ट है यहां लिखा जाता है एटॉमिक नंबर। ठीक है, इस तरह से हम किसी भी आइसोटोप और आइसोबार को शो करते हैं। अब यहां पर प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम जो मैंने तीन एग्जाम्पल दिए हैं इनको किस तरह से लिखा जाएगा। ये तीनों किसके हैं भाई, हाइड्रोजन के हैं। तो इसके सामने हमारे पास सबसे पहले हाइड्रोजन का सिंबल बना लेना है। इसी तरह से ड्यूटेरियम में भी हाइड्रोजन का हमें सिंबल बना लेना है। जो ट्रिटियम है इसमें भी हाइड्रोजन का हमें सिंबल इस तरह से बना लेना है। जो प्रोटियम होता है उसमें मास वन होता है तो ऊपर की तरफ मास लिख दिया और हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर वन होता है। हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर नीचे लिखा है, इसका जो मास होता है प्रोटियम का वो ऊपर की तरफ लिखा जाता है। इसी तरह से ड्यूटेरियम जो होता है, ड्यूटेरियम में क्या होगा, जो भी मास है वो टू होता है तो ऊपर की तरफ यहां पर टू लिखा जाएगा और नीचे की तरफ वन लिखा जाएगा। आप देखो हाइड्रोजन में नीचे की तरफ वन है, यहां पर भी वन है, तो जो प्रोटियम और ड्यूटेरियम है ये क्या हो गए, ये आइसोटोप्स हो गए, क्योंकि भाई इनका जो यहां पर एटॉमिक नंबर है वो सेम है लेकिन मास नंबर वन और टू ये अलग-अलग हैं।
मास नंबर अलग अलग है, सेम एटॉमिक नंबर है, तो उनको आइसोटोप्स कहा जाता है। तो प्रोटियम और ड्यूटेरियम जो हैं ये हमारे हो जाते हैं आइसोटोप्स। इसी तरह से ट्रीटियम भी होता है भाई, ट्रीटियम का जो मास नंबर है वो तीन होता है, थ्री होता है, और इसका जो एटॉमिक नंबर है वो वन होता है। तो भाई मैंने यहाँ पर क्या चार चीजें, सॉरी तीन चीजें मैंने बता दी हैं। हाइड्रोजन का पहला यहाँ पर मैंने बताया है आइसोटोप, हाइड्रोजन का दूसरा आइसोटोप आपके सामने रख दिया है, और हाइड्रोजन का तीसरा आइसोटोप आपके सामने रख दिया है। उनके नाम भी जो है वो आपके सामने मैंने रख दिए हैं, और उनको लिखना कैसे है, जैसे हमने ऊपर की तरफ मास नंबर लिखना है, नीचे की तरफ एटॉमिक नंबर लिखना है। सभी को आप देखो, सभी में नीचे वाला जो वन है वो सेम है, यानी कि एटॉमिक नंबर सेम है, मास नंबर अलग अलग है, वन टू थ्री हो गया तो मास नंबर अलग अलग, एटॉमिक नंबर सेम, तो ये तीनों क्या हो गए हमारे हाइड्रोजन के हो जाते हैं ये आइसोटोप से। इसी तरह से और एग्जाम्पल भी ले लेते हैं, यहाँ पर मैं लाइन लगा देता हूं। जैसे हमारा कार्बन का ही यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल लिया है, तो भाई कार्बन लिख लेते हैं। कार्बन का एटॉमिक नंबर हमारे पास ट्वेल्व और सिक्स होता है। एक तो हमारे पास ये वाला कार्बन होता है, इसी तरह से हमारे पास दूसरा कार्बन भी होता है जिसमें एटॉमिक नंबर हमारे पास, सॉरी जो एटॉमिक मास है फोर्टीन होता है और एटॉमिक नंबर तो सिक्स ही रहेगा। तो ये दो आपके सामने जो मैंने लिखे हैं ये क्या हो गए, कार्बन के दो आइसोटोप्स आपके सामने लिख दिए हैं। इसमें देखो कार्बन का एटॉमिक नंबर सिक्स है, इसमें भी सिक्स है, लेकिन एटॉमिक मास ऊपर वाले में ट्वेल्व है, नीचे वाले में फोर्टीन है, एटॉमिक मास अलग अलग, एटॉमिक नंबर सेम, तो ये हो गए हमारे कार्बन के यहाँ पर आइसोटोप से। इसी तरह से एनसीईआरटी बुक में एक और एग्जाम्पल भी दिया गया है, क्लोरीन का एग्जाम्पल आ जाता है। क्लोरीन जो होता है इसका एटॉमिक नंबर 17 होता है और इसका एटॉमिक मास 35 होता है। अब इसका एक वो आता है, क्या कहेंगे, आइसोटोप आता है। उस आइसोटोप को कैसे लिखा जाएगा, क्लोरीन यहां पर आ जाएगा, इसका एटॉमिक नंबर तो 17 ही रहेगा, लेकिन मास जो है वो 37 हो जाता है। ये दूसरा इसका आइसोटोप यहां पर आ जाता है। मैंने यहां पर हाइड्रोजन के आइसोटोप्स के एग्जाम्पल दे दिए, कार्बन के दे दिए, क्लोरीन के दे दिए। एग्जाम में अगर आपसे एग्जाम्पल पूछता है तो एग्जाम्पल आपके सामने कई सारे मैंने लिखे हैं, इनमें से कोई भी एक लिख दोगे नंबर आपको मिल जाएंगे। अब जो भी हमारे आइसोटोप्स हैं वो तो आपको डेफिनेशन से समझ में आ गए, एग्जाम्पल भी यहां पर समझ लिए हैं। इनका यूज क्या-क्या होता है, सबसे इंपॉर्टेंट ये वाली बात एग्जाम में पूछी जाती है। तो यूजेस में दिया है यहां पर हमें सबसे पहला point, uranium isotope is used as fuel in nuclear reactor. जो यूरेनियम होता है उसका आइसोटोप का यूज किया जाता है न्यूक्लियर रिएक्टर को फ्यूल करने के लिए, या कि नहीं कि एज अ फ्यूल इसका यूज किया जाता है। इसी तरह से नेक्स्ट है isotope of cobalt is useful in treatment of cancer. भाई जो कैंसर होता है उसमें कोबाल्ट के आइसोटोप का यूज किया जाता है कैंसर को ट्रीट करने के लिए। इसी तरह से नेक्स्ट यहां पर है isotope of iodine is used for treatment of goitre. जो गले में गोइटर जो हो जाता है उसको ट्रीट करने के लिए आयोडीन के आइसोटोप का यूज किया जाता है। इसी तरह से एक यूज और यहां पर है carbon 14 is used in carbon dating. Carbon dating क्या होती है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में आया था एक बार। कार्बन डेटिंग का मतलब होता है जब हम जमीन में से खोद कर कुछ बहुत पुरानी वस्तु निकालते हैं जो हिस्ट्री से रिलेटेड होती है, तो उसकी एज फाइंड करने के लिए वो, वो जो भी प्रोडक्ट निकला है जमीन से, हमने निकाला है जमीन खोद के, वो कितना पुराना है उसको कार्बन डेटिंग कहा जाता है। यानी कि उस प्रोडक्ट की एज क्या है उसका यूज, मतलब कार्बन 14 का यूज किया जाता है। कोई भी चीज खुदाई के दौरान निकली है वो कितनी पुरानी है, और इस प्रोसेस को कहा जाता है कार्बन डेटिंग। आइसोटोप्स क्या होते हैं, यूजेस क्या होते हैं, सारी चीजें यहां पर आपकी क्लियर हो गई होंगी। अब इसे नेक्स्ट वाला जो कॉन्सेप्ट है आइसोबार्स हमें समझना है, उसके लिए मूव करेंगे नेक्स्ट पेज पर। चैप्टर का हमारा लास्ट कॉन्सेप्ट आता है आइसोबार्स। क्या होते हैं, डेफिनेशन और एग्जांपल से समझा दूंगा। एग्जांपल आपको याद रखने पड़ेंगे, एग्जाम में एग्जांपल की जरूरत पड़ेगी। सो आइसोबार की डेफिनेशन में दिया है the atom of these element which have same mass number but different atomic numbers called isobars. ऐसे हमारे एटम्स जिनका डिफरेंट एटॉमिक नंबर होता है और मास नंबर सेम हो जाए, अंडरलाइन कर देता हूं मैं, सेम क्या होना चाहिए, मास नंबर होना चाहिए और अलग-अलग क्या होना चाहिए, एटॉमिक नंबर होना चाहिए। पीछे वाले पेज पर हमने आइसोटोप्स पढ़े थे, बिल्कुल उसका उल्टा होगा। पीछे आइसोटोप्स हमने पढ़े थे, उसमें एटॉमिक नंबर सेम होना चाहिए, मास नंबर अलग होना चाहिए, उनको आइसोटोप कहेंगे। और आइसोबार जो हम पढ़ रहे हैं इसमें एटॉमिक नंबर अलग-अलग होना चाहिए और मास नंबर सेम होना चाहिए, तो उनको आइसोबार कहा जाता है। जैसे यहां पर मैंने बताया था, जो भी हमारा कोई भी atom होता है उसमें ऊपर की तरफ मास लिखा जाता है, नीचे की तरफ एटॉमिक नंबर लिखा जाता है। तो एटॉमिक नंबर अलग-अलग होगा। ऐसे कौन सी चीजें हैं जिनका एटॉमिक नंबर अलग-अलग है और मास नंबर सेम है, तो आपके सामने यहां पर मैं कुछ एग्जांपल लिखता हूं। जैसे मेरे पास ए आर से मेरा आर्गन होता है, के से मेरा पोटेशियम होता है, उसके बाद सी ए से मेरा कैल्शियम होता है। मैंने आपके सामने तीन एलिमेंट्स लिखे हैं, ए आर से आर्गन, के से मेरा पोटेशियम होता है, पोटेशियम का सिंबल होता है के, इसी तरह से सी ए से डिनोट किया जाता है कैल्शियम को। अब जो भी हमारा इनका क्या लिखने वाले हैं, एटॉमिक नंबर लिखने वाले हैं। कहां पर लिखा जाता है, हमेशा नीचे की तरफ लिखा जाता है, आर्गन से पहले लिखेंगे। आर्गन का एटॉमिक नंबर होता है 18, पोटेशियम का होता है 19 और कैल्शियम का होता है 20। अब ऊपर की तरफ हम जो लिखने वाले हैं वो क्या होगा, मास नंबर लिखा जाएगा। तो आर्गन का मास नंबर कितना होता है, 40 होता है। इसी तरह से जो हमारा पोटेशियम है इसका भी 40 होता है और कैल्शियम जो है इसका भी 40 होता है। तो यहां से आपको क्या समझ में आई कि जो मास नंबर है हमारा, सभी का मास नंबर तो सेम है लेकिन एटॉमिक नंबर सभी का अलग-अलग है, तो इनको कहा जाएगा आइसोबार्स है। अगर आपको एग्जाम्पल में, एग्जाम में लिखना होगा तो ये दो लिखने हैं आपको, ठीक है, ये दो लिख देना या फिर ये दो लिख देना, वही आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। मैंने तीन लिखकर इसलिए बताए हैं ताकि अच्छी तरह से क्लियर हो सके। सो आइसोबार्स क्या होते हैं, अलग-अलग एटॉमिक नंबर होना चाहिए लेकिन मास नंबर सभी का सेम होना चाहिए, तो उसको आइसोबार कहा जाता है। ये चैप्टर का हमारा लास्ट कॉन्सेप्ट है, डेफिनेशन और एग्जाम्पल दोनों मैंने दे दिए, होप क्लियर हो गया होगा। इसी आइसोबार वाले कॉन्सेप्ट के साथ chapter number 4 structure of atom science का हो जाता है कंप्लीट। उम्मीद करूंगा सभी के सभी कॉन्सेप्ट आपको समझ आ गए होंगे। अगर आ गए हैं तो वीडियो को लाइक कर देना है, अपने क्लासमेट्स के साथ वीडियो को अभी की अभी शेयर भी कर देना है। इसके अलावा जो भी नए स्टूडेंट्स आते हैं MKR class 9 को सब्सक्राइब कर लेना है। जो भी वीडियोज होंगी मैथ की, साइंस की, हिंदी मीडियम में, इंग्लिश मीडियम में, सभी वीडियोज इसी तरह से चैनल पर आती रहेंगी। अगर इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स करने हैं, चाहे वो इन टेक्स्ट वाले हों चाहे वो एक्सरसाइज वाले हों, दोनों क्वेश्चंस आपको करने होंगे क्योंकि एग्जाम में दोनों जगह से क्वेश्चंस आते हैं। एनसीईआरटी के इन टेक्स्ट और एक्सरसाइज वाले क्वेश्चंस की अलग-अलग वीडियो बनाई गई है, सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में प्रोवाइड किए गए हैं लिंक, उनको भी देख लेना और चैप्टर के जो क्वेश्चन आंसर्स हैं उनको अच्छी तरह से समझ लेना। सो इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलूंगा आपको इसी तरह की नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में।